बच्चों, सनराइज की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम Typhoid Fever यानी typhoid बुखार के बारे में जानेंगे। Typhoid बुखार को हमारे देश में अन्य कई नामों से जाना जाता है, जैसे मोतीझरा, मियादी बुखार और आंतरिक ज्वर। Typhoid बुखार मुख्य रूप से एक बैक्टीरिया यानी जीवाणु की वजह से होती है, जिसका नाम है Salmonella टाइफी। Typhoid के इतिहास की बात करें तो typhoid का इतिहास बहुत पुराना है, लगभग 430 बीसी, लेकिन इसके बारे में प्रॉपर रिसर्च एक आयरलैंड की साइंटिस्ट जिसका नाम था मैरी मिलन ने 1884 में की थी। Typhoid मुख्य रूप से एक बैक्टीरिया जिसका नाम है Salmonella टाइफी से होता है। ये बैक्टीरिया पानी में, मिट्टी में, सब्जियों में और हमारी आंतों में पाया जाता है। Typhoid जो फैलने के मुख्य कारण हैं, यानी किन की वजह से typhoid होता है, तो वो है दूषित जल का सेवन करने की वजह से हमें typhoid होता है। इसके अलावा दूषित भोजन की वजह से भी typhoid होता है। Typhoid शुरुआत में हमारी आंतों को प्रभावित करता है और उसके बाद ब्लड में चला जाता है और ब्लड से शरीर की सभी टिश्यूज़ यानी ऊतकों को प्रभावित करता है। Typhoid के symptoms आने में लगभग 6 से 30 दिन का समय लगता है। शुरुआत में हल्के symptoms होते हैं जो धीरे-धीरे बढ़ते जाते हैं। Typhoid के जो मुख्य symptoms यानी मुख्य जो लक्षण है वो है बहुत तेज बुखार होना, शरीर सिर में दर्द होना, पूरे शरीर में दर्द होना, डायरिया होना, वोमिटिंग होना और कुछ केसों में शरीर के ऊपर चकत्ते होना भी देखा गया है। Typhoid की जो डायग्नोसिस है यानी जो मुख्य टेस्ट होते हैं लैब टेस्ट, वो तीन टेस्ट होते हैं, विडाल टेस्ट, टाइफोडोट टेस्ट और ब्लड कल्चर टेस्ट। Typhoid एक ऐसी बीमारी है जो बैक्टीरिया की वजह से होती है, तो इसके लिए मुख्य रूप से जो Treetment है वो है एंटीबायोटिक मेडिसिन। बहुत सी एंटीबायोटिक होती हैं जो typhoid में दी जाती हैं। अगर व्यक्ति typhoid से स्वस्थ हो जाता है लेकिन उसके बाद भी लगभग वो 1 से 3 महीने तक किसी और किन्हीं और व्यक्तियों को भी typhoid से इन्फेक्टेड कर सकता है, क्योंकि typhoid का बैक्टीरिया हमारे पूरे शरीर के अंदर मुख्य रूप से आंतों में पाया जाता है। तो हमें typhoid की जो दवाइयाँ जो होती हैं एंटीबायोटिक, उनका पूरा कोर्स करना चाहिए और अपने हाथों को प्रॉपर वाश करना चाहिए और शुद्ध जल पीना चाहिए। अगर आप किसी ऐसी जगह पर जाने की सोच आए हो या फिर जाना चाहते हो कि जहाँ पर typhoid के संक्रमित लोग ज़्यादा हैं, तो उन जगह पर हमें हमेशा बॉईल करके पानी पीना चाहिए, यानी जो पानी है उसको गर्म करके पीना चाहिए और ठंडे पानी से परहेज़ करना चाहिए और पका हुआ भोजन खाना चाहिए, क्योंकि दूषित जल की वजह से भी typhoid होता है। इसके अलावा जो रॉ वेजिटेबल्स हैं यानी कि सब्जियों को बिना धोए नहीं खाना चाहिए, उनको पकाकर ही खाना चाहिए। इस तरह हम typhoid से बच सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।